यह आपका हर्याना प्रदेश किसानों जवानों पहलवानों का प्रदेश है यहां आकर बहुत फुशी होती है बहुत गर्व महसूस होता है दिल्ली तो पास में ही है आना जाना काफी हो जाता है मेरे बच्चे कुड़गाओं में पढ़े मेरा अपना भी आनुभव है आपके प्रदेश का मेरी बेहने बैठी है कुछ सालों पहले लगवग आठ साल पहले मेरी बेटी शायद 15-16 साल की थी तब वो हर्याना प्रदेश के लिए बास्केट बॉल खेली तो वो भी खेल कूद में तेज है जब उसको यहां आना था एक कैम्प के लिए सर्दी का समय था मैं भेजना चाह रही थी कि जाए बाकी बच्चों के साथ अच्छी तरह से खेलें इसी खें कि मैंने का मैं थोड़ आती हूं है मैं यहां आई वोनेपत के पास एक जगे थी जहाब इस्कूल में कैम्प था कोचिक का था तो सुबह छोड़ना था और शाम को बेटी को घर ले जाना था को मैंने सूचा अगर मैं कैम्प में जाऊंगी तो सबको पता चलेगा कि यह किस किसी को पता नहीं चलेगा कि मेरी बेटी है सब की तरह समान तरह से उसके साथ व्यभार होगा तो मैंने बेटी को छोड़ दिया सुभे पाठशाला में यहां सोनेपत के पास एक सरकारी पाठशाला थी शायद और मैंने सुरक्षा कर्मियों को कहा कि अपनी गाड़ी हम किसी खेत के पास लगा देते हैं गाड़ी में रुक जाएंगे पूरे दिन तो बैठी थी मैं गाड़ी में कुछ एक दो किलो मीटर दूर था पाठशाला से और मैंने खेतों में देखा कि एक दादा जी खेत में काम कर रहे हैं तो मैंने सुरक्षा कर्मियों को कहा आप यहीं ठेहरो मैं जाके जारा बात करती हूँ मैं चली गई खेत में उनसे बात करने के लिए उन्होंने मुझे पहचाना नहीं सुरक्षा कर्मी दूर थे बात्चीत हुई, मैंने कहा मुझे सिखा दीजे, कटाई करना, कटाई कर रहे थे, तो थोड़ा सिखाया मुझे, थोड़ी सी कटाई मैंने उनके साथ कर ली, उन्होंने सोचा होगा ये शहर की लड़की है, ठक गई होगी, धूप बहुत है, तो कहा कि बेटा घर चलो मेरे सा गर में चाय पिलाएंगे, थोड़ा सा अराम कर लेना, मुझे भी लगा कि पूरे दिन इंतजार करना है, तो चलो इनी के घर चले जाती हूं, दादु जी के साथ चली जाओंगी, भही बैट जाओंगी, पूरा दिन इंतजार करना है मुझे, तो दादु के साथ मैं घर चली मुझे घर ले गए अपने, घर में दादी जी थी, चोटे-चोटे बच्चे थे, बहुए थी, मुझे खाना खिलाया, पराठे बनाएं, चाय पिलाएं, सारी बाते बताएं कि कौन कहां पड़ता है, कौन किसकी नौपरी कहां है, सारी चीज़े मुझे एकतम अपना लिया, अपना बभी अभी मिले थे, मुझे जानते नहीं थे, अपने परिवार समान घर ले गए, अपनाया, मुझे भी बहुत अच्छा लगा, मूप बाते हुई, कि किस तरह से क्या करते है, क्या होता है, अपना जीवन कैसे कोजारते है, तब ही चार पांच घंटे बीटका है, म मुझे देखते ही पहचान लिया, बॉब का कि आप तो प्रियकका है, अब मैं भी मैने कहां नहीं था उनको अचsaनक मुझे लगा मैंने काउया, तो पिर तो सब ने और भी गले लगाया, अपनाजी जीANG आप, नीणी पिता जी की बाद आद ची हो गाए, देघिया है, कभी मेरे घर भी आते हैं जब जब मेरे घर आये तब इखाली हाथ लेए अनना लाए लाए वच्छों के लिए कुछ नो कुछ लाए और दादी जी सीधी मेरे सीधे मेरी रसोही में गई हो पराठे बनाने लग गई सब के लिए खाना पकाया हूँ तो एक अपना पन जो था तो एक दमबन गया और मुझे अक्सर लगता है कि यही है अर्याना यही है हार्याना की जनता यही आBK meow यही हैं आपके संस्कार और एक और बात बता देती हूँ कि उन आठ सालों में मेरे से एक चीज नहीं मंगी कुछ भी मांग सकते थे जब हमारी सरकार थी केंदर में तो ठीक है लेकिन सरकार नहोते हुए भी कुछ भी मांग सकते थे ये नौकरी दिलवादो एक काम करा तो कुछ नहीं महांगा आज तक मेरे से, सिर्फ मुझे प्रेम दिया है, और मैं समझती हूँ हमेशा, कि जो आपका प्रदेश है, और मेरा परिवार है, उसके बीच जो रिष्टा रहा है, उसी का प्रतीक, ये मेरा एक छोटा सा रिष्ट झाल